Hey guys, welcome you all to Devbhoomi Career Point. तो आज डिस्कस करेंगे साइंस पार्ट 20। यहाँ पे भी कुछ महत्वपूर्ण Science Mcqs हैं और काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे ये Science Mcqs जो भी अपकमिंग एग्जाम्स हैं, जैसे रेलवे ग्रुप डी है सेकंड फेज का। इसके साथ साथ मैं बात करूँ Ssc जीडी, जिन लोगों ने फॉर्म भरा है उनके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसके साथ साथ रेलवे पुलिस एसआई आरपीएफ जो भी था उसके लिए भी महत्वपूर्ण है। और जो भी एग्जाम अभी आपने भरे हैं, जैसे सीटेट की मैं बात करूं और यूटेट की, तो सीटेट और यूटेट का जो सामान्य अध्ययन वाला पोर्शन होता है वहां पे सामान्य विज्ञान के कुछ क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो उन लोगों के लिए भी महत्वपूर्ण है। इसके साथ साथ यूके ट्रिपल एस सी के कुछ एग्जाम में साइंस पूछी जाती है, तो यूके ट्रिपल एस सी की तैयारी करने वाले कैंडिडेट्स के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसके साथ साथ अन्य सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। मैं बात करूँ सीजीएल हो, Ssc सीजीएल, इसके साथ साथ Ssc 10+2 हो, क्लरिकल वाला, Ssc एमटीएस आएगा, मल्टीटास्किंग स्टाफ, तो वहाँ पे भी काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो साइंस की जो सीरीज है उसको बिल्कुल मिस ना करें। मैं देखता हूँ कि साइंस के क्वेश्चनों पर आपका कम फोकस रहता है, लेकिन साइंस के क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है और खासकर उन लोगों के लिए जो तैयारी कर रहे हैं सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब की। तो सेंट्रल गवर्नमेंट के जो एग्जाम होते हैं वहाँ पे साइंस काफ़ी पूछी जाती है, तो काफ़ी महत्वपूर्ण ये सीरीज है। तो चलिए शुरू करेंगे। पहला क्वेश्चन देखेंगे आज, शुष्क सेल क्या है? तो शुष्क सेल यहाँ पे ड्राई सेल की बात हो रही है। तो सबसे पहले समझिए, जो हम घरों में यूज करते हैं अपने टीवी रिमोट्स में और घर की क्लॉक में, वो सेल कहलाते हैं शुष्क सेल। और ये प्राथमिक सेल होते हैं, ठीक है, प्राइमरी सेल होते हैं, क्योंकि इनका एक बार खत्म होने पर दोबारा यूज नहीं होता, तो इसलिए इन्हें प्राथमिक सेल बोला जाता है। और द्वितीयक सेल की मैं बात करूँ तो द्वितीयक सेल हो गया जैसे आपके घर में इन्वर्टर की बैटरी है जो बार बार चार्ज होती है, डिस्चार्ज होती है। बात करूँ मैं मोबाइल की बैटरी भी द्वितीयक सेल है, ठीक है, ध्यान रखेंगे, क्योंकि मोबाइल कई बार चार्ज होता है और डिस्चार्ज होता है। और शुष्क सेल ये होता है कि केवल एक बार यूज होता है, उसके बाद जैसे वो खत्म हो जाता है तो हम उसको डिस्ट्रॉय कर देते हैं, फेंक देते हैं, ठीक है, तो समझ पाए होंगे। अगला देखिए, प्रकाश की गति न्यूनतम होगी, तो दिए गए ऑप्शंस में से किसमें प्रकाश की गति न्यूनतम होगी? तो प्रकाश की चाल सर्वाधिक तो होती है निर्वात में, और यहाँ पे दिए गए ऑप्शन में सबसे कम गति होगी प्रकाश की कांच से गुजरने पर, ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट देखिए, तड़ित चालक किसके बनाए जाते हैं? तो तड़ित चालक क्या होते हैं सबसे पहले समझिए। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम जहाँ पे उत्तराखंड में रहते हैं तो यहाँ पे दो मंजिला या तीन मंजिला घर हम देख पाते हैं, लेकिन मैं बात करूँ शहरों की तो शहरों में काफ़ी बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनती हैं जहाँ पे आपको सौ मंजिला बिल्डिंग भी दिख सकती है। तो सौ मंजिला बिल्डिंग का जो सबसे ऊपर का टावर होता है वहाँ पर लगता है तड़ित चालक। तड़ित चालक का मतलब ये होता है कि जब आकाशीय बिजली कभी प्रभावित करती है बिल्डिंग को तो तड़ित चालक पूरी बिजली को एब्जॉर्ब करके नीचे जमीन में फेंक देता है। तो तड़ित चालक से एक वायर जोड़ी जाती है जो कि भूमिगत कर दी जाती है। जैसे ही यहाँ पे वज्रपात होगा कभी, ठीक है, ऐसी कंडीशन कम रहती है, लेकिन अगर हो गया कभी तो इस, इस वाले ऐसे कंडीशन में क्या होगा कि जो बिजली यहाँ पे पड़ेगी वो सीधे इस वायर से होकर भूमि में चली जाएगी और बिल्डिंग पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो ये होता है तड़ित चालक। और ये तड़ित चालक बनाए जाते हैं किसके? इसका सही आंसर है फ्रेंड्स ऑप्शन सी, तांबे के। तांबे का बनता है तड़ित चालक, ठीक है।
तड़ित का मतलब बिजली होता है, ये समझिए आप। अगला देखिए, किस यंत्र का काम डायनामो के कार्य का उल्टा होता है? तो डायनामो आपने पढ़ा होगा, देखिए डायनामो क्या करता है, डायनामो बदलता है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, और इसका उल्टा कौन करता है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक में बदलता है मोटर, विद्युत मोटर, ऑप्शन बी। अगला देखिए, चुंबकीय क्षेत्र मापा जाता है, तो चुंबकीय क्षेत्र किसमें मापा जाता है, चुंबकीय क्षेत्र मा, मा, किससे मापा जाता है, ऑप्शन सी, ऑप्शन डी होगा इसमें, फ्लक्सोमीटर, ठीक है, ऑप्शन डी। नेक्स्ट देखिए, नति और चुंबकीय भूमध्य रेखा के बीच का कोण कितना है? तो नति कोण और चुंबकीय भूमध्य रेखा के बीच जो कोण होता है वो हमेशा होता है फ्रेंड जीरो डिग्री का, ठीक है। अगला देखिए, उत्तरी चुंबकीय ध्रुव का नमन कोण कितना होता है? तो उत्तरी जो चुंबकीय ध्रुव होता है इसका नमन कोण हमेशा होता है नाइन्टी डिग्री, समकोण होता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे नाइन्टी डिग्री होता है। अगला देखिए, स्कूटर के आविष्कारक कौन है? तो स्कूटर का आविष्कार किया था किसने, ब्राड शॉ ने, ठीक है, option A is the right option A is the right answer. अगला देखिए, कॉस्मिक किरणों की खोज किसने की थी? तो कॉस्मिक किरण या कॉस्मिक रेज इनकी खोज की थी ऑप्शन बी विक्टर हेस ने। नेक्स्ट देखिए, नाभिकीय रिएक्टरों में ऊर्जा उत्पन्न होती है, तो नाभिकीय जो रिएक्टर होते हैं वहाँ पे ऊर्जा कैसे उत्पन्न होती है, नियंत्रित विखंडन द्वारा, ठीक है, तो परमाणु विखंडन प्रक्रिया चलती है नाभिकीय रिएक्टरों में। अगला देखिए, कोबाल्ट सिक्सटी उत्सर्जित करता है, तो कोबाल्ट सिक्सटी कौन सी किरणें उत्सर्जित करता है, ठीक है, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, ये गामा रेज निकालता है कोबाल्ट सिक्सटी। पॉजिट्रॉन की खोज किसने की थी? तो देखिए पॉजिट्रॉन एक धनावेशित कण है, सबसे पहले तो जान लीजिए, और पॉजिट्रॉन की खोज की थी एंडरसन ने, ऑप्शन ए। अगला देखिए, एक सामान्य शुष्क सेल में विद्युत अपघट्य पदार्थ कौन सा होता है? तो शुष्क सेल जो अभी मैंने सबसे पहला क्वेश्चन था वो बताया आपको, उसमें एक विद्युत अपघट्य पदार्थ डाला जाता है और वो होता है option C ammonium chloride. Next है देखिए, अतिचालक का लक्षण क्या है? तो अतिचालक, तो देखिए अतिचालकता क्या है? अतिचालकता किसी भी धातु या किसी भी चीज़ की वो कंडीशन है जहां पर क्या होता है, प्रतिरोध शून्य हो जाता है बिल्कुल ही, और बिल्कुल अतिचालकता हो जाती है, ठीक है। तो अतिचालकता आप समझ पाएंगे, उच्च पारगम्यता है, मतलब कहने का मतलब जैसे किसी वायर में हम विद्युत धारा छोड़ते हैं, उस वायर में कहीं ना कहीं प्रतिरोध लगता है, अगर वहीं पे उस वायर की जगह अतिचालक वायर कोई यूज की जाए, ठीक है, जिसमें प्रतिरोध शून्य हो जाए, तो उच्च पारगम्यता हो जाएगी। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। अगला देखिए, ठोस कपूर से कपूर वाष्प बनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो देखिए ठोस कपूर से जो कपूर वाष्प बनाया जाता है ये प्रक्रिया कहलाती है ऑप्शन डी ऊर्ध्वपातन। वैज्ञानिक आर्किमिडीज का संबंध किस देश से है? तो आर्किमिडीज, ठीक है, जिन्होंने उत्प्लावन वाला वो दिया था, प्रिंसिपल दिया था द्रवों से संबंधित, और इनका संबंध था ग्रीस से, ऑप्शन डी यूनानी से, यूनानी थे ये। अगला देखिए, वह यूरेनियम जिसमें निम्न समस्थानिक की समृद्धता है, तो निम्न समस्थानिक कौन सा होता है? समस्थानिक मतलब होता है समान परमाणु क्रमांक, और समभारिक मतलब समान भार वाले, ठीक है। तो समस्थानिक, निम्न समस्थानिक की समृद्धता वाला जो यूरेनियम है इसमें दिए गए ऑप्शंस में वो होगा ऑप्शन बी यूरेनियम 235।
ब्रह्मांड में कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो देखा जाए यूनिवर्स में कौन सा ऐसा तत्व है जो सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो ये सिंपल क्वेश्चन है, हाइड्रोजन। इसीलिए हाइड्रोजन को आवारा तत्व भी बोला जाता है, ठीक है, क्योंकि हाइड्रोजन आसानी से बॉन्डिंग कर लेता है किसी के भी साथ, किसी भी तत्व के साथ, इसलिए इसको आवारा तत्व की संज्ञा भी दी गई है। चुंबकीय यामोत्तर और भौगोलिक यामोत्तर के बीच बने कोण को क्या कहा जाता है? तो चुंबकीय यामोत्तर और भौगोलिक यामोत्तर, इसके बीच बना हुआ जो कोण है वो कहलाता है चुंबकीय दिक्पात कोण, ऑप्शन सी। सबसे अधिक भेदन क्षमता कौन सी किरणों की होती है? तो देखिए सबसे अधिक भेदन क्षमता होती है गामा किरणों की। गामा किरणों की सबसे ज़्यादा भेदन क्षमता होती है और सबसे कम भेदन क्षमता होती है अल्फा किरणों की। यदि पृथ्वी पर वायुमंडल न होता तो दिन की अवधि कितनी होती? ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है फ्रेंड्स, समझने वाला क्वेश्चन है। देखिए अगर पृथ्वी पर वायुमंडल नहीं होता तो जो दिन होता, दिन की अवधि कम होती, ऑप्शन ए। अगला देखिए, यदि किसी दर्पण को थीटा कोण से घुमाया जाए तो परिवर्तित किरण का घूर्णन कितना होगा? कोई भी दर्पण है उसको किसी थीटा कोण से घुमाया जाए कहीं पे भी तो परिवर्तित जो किरण होगी उसका घूर्णन कितना हो जाएगा उसको घुमाने के बाद? तो ये हो जाता है उसका दुगना, ठीक है, टू थीटा हो जाता है ये, ऑप्शन डी। किसी विद्युत चुंबकीय तरंग का तरंग दैर्ध्य अधिकतम होता है, ठीक है, किस विद्युत चुंबकीय तरंग, कहने का मतलब जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से किस तरंग का तरंग दैर्ध्य सर्वाधिक होता है, ठीक है, तो इसका आंसर होगा अवरक्त तरंग है, ठीक है, ध्यान रखेंगे अवरक्त। अगला देखिए, एक एंगस्ट्रॉम कितने के बराबर है? तो वन एंगस्ट्रॉम इक्वल होता है। देखिए मैंने अभी लंबाई के मेजरमेंट वाली एक वीडियो दी थी आपको साइंस के सेक्शन में, तो वहाँ पे मैंने आपको बताया था सभी दूरियाँ, एक एंगस्ट्रॉम कितना होता है, एक पिकोमीटर कितना होता है, एक नैनोमीटर कितना होता है, फैदोमीटर कितना होता है, ठीक है। तो एक एंगस्ट्रॉम तुल्य होता है कितने के, ten to the power minus ten metre, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किस रंग का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है? तो सर्वाधिक जो भी ऑप्शन दिए गए यहाँ पे, इन कलरों में से देखा जाए तो सर्वाधिक अपवर्तनांक होता है बैगनी का, ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखिए, ऊष्मा का सर्वोत्तम चालक कौन सा है? तो दिए गए ऑप्शन में आपने बताना है कि इनमें सबसे अच्छा चालक कौन सा है, ऊष्मा मतलब गर्मी का, ठीक है। तो अगर ध्यान से हम ऑप्शंस को देखें तो इसका सही आंसर होगा पारा। दिए गए धातु में मरकरी ही सर्वोत्तम चालक है। खाना पकाने का बर्तन कैसा होना चाहिए? तो जो हम खाना पकाने के लिए बर्तन यूज करते हैं, ऑप्शंस के अकॉर्डिंग कौन सी विशेषता होनी चाहिए उस बर्तन में? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, उच्च विशिष्ट ऊष्मा तथा निम्न चालकता होनी चाहिए उस बर्तन की। विशिष्ट ऊष्मा अगर उच्च होगी उस बर्तन की तो भोजन अच्छे से पकेगा, काफी नरम होगा, जल्दी पकेगा। देखिए उच्च विशिष्ट ऊष्मा तथा निम्न चालकता और दाब, इन तीनों का संयोजन होता है किसमें, प्रेशर कुकर में, इसलिए प्रेशर कुकर में जल्दी खाना बन जाता है, ठीक है, दाब ज़्यादा हो जाता है। किस गैस का आयतन प्रसार गुणांक हमेशा होता है? ठीक है, ध्यान रखेंगे, किसी गैस का आयतन प्रसार गुणांक जो होता है वो हमेशा कितने के तुल्य होता है, क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है, तो ये तुल्य होता है हमेशा ऋणात्मक। किसी भी गैस का आयतन प्रसार गुणांक हमेशा ऋणात्मक या नेगेटिव होता है।
नेक्स्ट देखिए, पृथ्वी का द्रव्यमान कितना है? ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो पृथ्वी का द्रव्यमान कितना है friends? Option C, six into ten to the power twenty four kilogram, ठीक है, छः गुणा दस की घात चौबीस किलोग्राम। अगला देखिए, भूस्थिर उपग्रह का आवर्तकाल कितना होता है? ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और लास्ट टाइम ये उत्तराखंड पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा में पूछा गया था कि भूस्थिर उपग्रह जो हम यहाँ से भेजते हैं, जियो स्टेनरी जियो स्टेशनरी सैटेलाइट होता है, ऊपर भेजते हैं, इसका आवर्तकाल कितना होता है, ठीक है, मतलब घूमने का काल। तो इसका आवर्तकाल भी सेम पृथ्वी के बराबर होता है, जितना पृथ्वी दिन और रात में लेती है, चौबीस घंटे, ऑप्शन डी। अगला देखिए, लिफ्ट की खोज किसने की थी? तो देखिए, बड़ी बड़ी बिल्डिंगों, बड़ी बड़ी इमारतों में जो नीचे तल से लेकर ऊपर तक जाने के लिए लिफ्ट यूज की जाती है, इस लिफ्ट की खोज सबसे पहले की थी किसने? ऑप्शन डी, ओटिस ने, ठीक है। तभी ओटिस नाम की ही लिफ्ट कंपनी भी है। काफ़ी बार अगर आप बिल्डिंगों में जाएंगे कभी तो आप देखिएगा वहाँ पे जो लिफ्ट होगी, लिफ्ट में जो लगा होगा कंपनी ने, वो ओटिस की ज़्यादा लिफ्टें देखने को मिलती हैं। अगला देखिए, उड़ते हुए हेलीकॉप्टर में ऊर्जा होती है। तो उड़ता हुआ हेलीकॉप्टर हो या उड़ता हुआ वायुयान हो, इसमें कौन सी ऊर्जा होती है? पोटेंशियल एंड काइनेटिक दोनों ऊर्जा होती है इसमें, ठीक है। स्थितिज और गतिज ऊर्जा दोनों ही होती हैं उड़ते हुए हेलीकॉप्टर में या उड़ते हुए प्लेन में। देखिए, स्थितिज ऊर्जा क्या है, गतिज ऊर्जा क्या है, फिजिक्स के जल्दी ही मैं आपको डिस्क्रिप्टिव सेशन दूंगा, तब आप समझ पाएंगे। लेकिन फिलहाल के लिए आपने इतना याद रखना है कि उड़ते हुए हेलीकॉप्टर में काइनेटिक एंड पोटेंशियल एनर्जी दोनों होती हैं। नेक्स्ट देखिए, किस ताप पर ध्वनि का वेग 332 मीटर प्रति सेकेंड होता है? तो देखिए, ध्वनि का वेग 332 मीटर सेकेंड होता है नॉर्मल ताप पे, जहां से तापक्रम शुरू होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जीरो डिग्री सेल्सियस, ठीक है। अगला देखिए, पृथ्वी तल से ऊपर या नीचे जाने पर गुरुत्वीय त्वरण का मान कैसा होता है? तो देखिए, जब हम पृथ्वी तल से ऊपर या पृथ्वी तल के नीचे जाते हैं गहराई में, तो हमेशा गुरुत्वीय त्वरण, जिसका सिंबल होता है छोटा जी, ये हमेशा घटता है, ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। और ध्यान रखेंगे, गुरुत्वाकर्षण की अगर बात हो, केवल बड़ा जी होता है गुरुत्वाकर्षण बल का सिंबल और छोटा जी होता है गुरुत्वीय त्वरण का सिंबल, ये आपने समझना है। अगर हम पृथ्वी से ध्रुवों की तरफ जाते हैं तो क्या होता है, ये क्वेश्चन भी कई बार आता है, ठीक है, कि पृथ्वी से ध्रुवों की तरफ जाने पर गुरुत्वाकर्षण बल में क्या इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। तो पृथ्वी से ध्रुवों की तरफ हम जब जाते हैं तो गुरुत्वाकर्षण बल क्या होता है, हमेशा बढ़ता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और पृथ्वी तल के नीचे जाते हैं तो नीचे जाने में हमेशा कम होता है, ऊपर जाने में भी कम होता है, इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है देखिए, जब बर्फ पिघलती है तो इसका, तो दिए गए ऑप्शंस में से आपने बताना है। किसी भी अगर आपने पॉट में या कहीं पे बर्फ रखी है, अगर वो बर्फ पिघलेगी तो दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन सूट करेगा इसको। तो बर्फ जब भी पिघलती है फ्रेंड्स, उसका आयतन हमेशा घटता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है, वॉल्यूम उसका डिक्रीज होता है।
सो गाइज, ये आज थे महत्वपूर्ण साइंस के क्वेश्चन और इसमें मैंने अच्छे से आपको बताने की कोशिश की सभी क्वेश्चनों के फैक्ट और अच्छे से मैंने एनालिसिस किया जहाँ पे भी आपको कुछ बताना था। देखिए फ्रेंड्स, साइंस की सीरीज काफ़ी महत्वपूर्ण है, मैं हमेशा आपको बोलता हूँ। काफ़ी लोग देखते हैं, मैं देखता हूँ कि इसमें काफ़ी कम व्यूज आते हैं साइंस वाली वीडियोज़ में, लेकिन साइंस की वीडियो काफ़ी वैल्यूएबल है सभी एग्जाम्स के लिए। तो अच्छे से इस वीडियो को आप देखें, अच्छे से इस क्वेश्चन को फॉलो करें ताकि जल्दी से आप सक्सेस हो सकें। सो गाइज, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे टॉपिक के साथ। अच्छे से अपनी स्टडी करें, अपना ध्यान रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।